hello friends, ajj ki es video में मैं आप सभी को यह बताऊंगा दोस्तों Instagram का मल्टीपल Account Kaise hataye, यानी कि Instagram का जो dusri Id ये वाला है। सिंपली दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो कितने सारे मेरे आईडी यहाँ पर लॉगिन है। यहाँ पर चाहते हैं आप भी किसी आईडी को यहाँ से हटाना तो दोस्तों यहाँ से आप कैसे हटा सकते हैं। जैसे कि मेरे को ये वाला आईडी हटाना है तो आपको करना क्या होगा, मैं शुरू से चलिए बताता हूँ। दोस्तों सबसे पहले आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, जिस भी आईडी को यहाँ से आप हटाना चाहते हैं यानी कि रिमूव करना चाहते हैं तो सिंपली दोस्तों आपको क्या करना होगा, यहाँ पर सबसे पहले डीपी वाले ऑप्शन पर आपको लॉन्ग प्रेस करके रखना होगा। ये जो डीपी वाला ऑप्शन है सबसे पहले इसके ऊपर आपको लॉन्ग प्रेस करके रखिए। जैसे ही दोस्तों लॉन्ग प्रेस करके रखते हैं, रखने के बाद दोस्तों यहाँ पर जिस भी आईडी को आपको यहाँ से delete करना है या फिर हटाना है, सिंपली सबसे पहले दोस्तों आपको उसको यहाँ पर लॉगिन करना होगा। जैसे ही दोस्तों यहाँ पर उसको आप लॉगिन कर लेते हैं, लॉगिन करने के बाद यहाँ पर सिंपली दोस्तों आपको क्या करना है, फिर से आपको डीपी वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों यहाँ पर आप डीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर इस टाइप से उसका प्रोफाइल खुल जाएगा। प्रोफाइल खुल जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर सबसे ऊपर के साइड यहाँ पर दिखाई देगा थ्री लाइन। ये जो थ्री लाइन का ऑप्शन है सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करते हैं यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे आपको, setting and privacy, thread, your activity, archive, यहाँ पर बहुत सारा आपको अ-, अतरंगा ऑप्शन मिल जाएगा। तो सबसे ऊपर के साइड यहाँ पर मिलेगा आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी, जो कि गियर टाइप का यहाँ पर इमोजी दिया हुआ है। तो ये जो है सबसे पहले इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों सेटिंग एंड प्राइवेसी के ऊपर क्लिक कर देते हैं, क्लिक करने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर तो ऊपर सबसे ऊपर के साइड मिल जाएगा मीटा वर्जन, मीटा वर्जन में अकाउंट सेंटर। तो दोस्तों उसके ऊपर आपको क्लिक नहीं करना है, थोड़ा सा आपको यहाँ पर ऊपर के साइड स्क्रॉल करना है। जैसे ही दोस्तों स्क्रॉल करेंगे सबसे नीचे के साइड यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको ऐड अकाउंट लॉगिन। ये जो ऐड अकाउंट है लॉगिन, सिंपली दोस्तों इसको चाह यहाँ पर आपको इस टाइप से ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर क्लिक किया, क्लिक क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको लॉग आउट नंदन कुमार, ये वाला, ये जो नंदन कुमार 780 है ये आईडी मेरे को लॉग आउट करना है। तो सिंपली दोस्तों इस आईडी को आपको सेलेक्ट करना होगा, यहाँ पर क्लिक करना होगा। ध्यान से एक बार फिर से दोस्तों यहाँ पर सुन लो दोस्तों, यहाँ पर लॉग आउट ऑल अकाउंट जो नीचे के साइड यहाँ पर दिया हुआ है इसके ऊपर आपको गलती से भी नहीं क्लिक करना है। अगर दोस्तों इसके ऊपर आप गलती से क्लिक कर देते हैं, क्लिक कर देने के बाद दोस्तों क्या होगा, आपके मोबाइल में जितने सारे भी अकाउंट है सारे के सारे लॉग आउट हो जाएंगे और, और कमेंट फिर आएंगे। कमेंट आने के बाद बोला जाएगा कि यहाँ पर आपने गलत बताया, ये बताया। क्योंकि अगली बार मैंने इस टाइप का वीडियो बनाया था तो बहुत सारे लोग यहाँ पर क्या कर दिए थे, 100% में कम से कम 5% लोग यहाँ पर क्या कर दिए थे, यहाँ पर लॉग आउट ऑल अकाउंट पर क्लिक कर दिए थे और बोल रहा था कमेंट में कि आपके चलते मेरा Instagram आईडी delete हो गया, लॉग आउट हो गया। ये तो सिंपली दोस्तों इसलिए मैं बता रहा हूँ लॉग आउट ऑल अकाउंट पर क्लिक गलती से भी नहीं करना है। यहाँ पर ऊपर के साइड यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा लॉग आउट नंदन कुमार, जिस नाम से आपका आईडी होगा सिंपली इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों इसके ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेगा, कैंसिल और लॉग आउट। तो ऊपर के साइड यहाँ पर लॉग आउट वाला ऑप्शन मिलेगा, लॉग आउट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों लॉग आउट के ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों ऑटोमेटिक यहाँ पर वो आईडी दोस्तों आपका हट जाएगा। जैसे कि देखना मेरे में दूसरा आईडी ओपन हो चुका है, यानी कि ये मेरा पर्सनल आईडी है, ये मैं चलाता हूँ, ये मेरा ओरिजिनल आईडी है। अगर आपने यहाँ पर फॉलो नहीं किया है तो दोस्तों इस आईडी को फॉलो कर लीजिए, Kunal lancer zero one search मारिएगा तो आ जाएगा, या फिर दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मैं वहाँ पर मैं अपने आईडी का लिंक दे दूँगा। तो यहाँ पर दोस्तों देख, देख सकते हो यहाँ पर मैंने लॉन्ग प्रेस करके रखा है। लॉन्ग प्रेस करके रखने के बाद जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो नंदन कुमार वाला आईडी यहाँ से हट चुका है। तो दोस्तों इस टाइप से आप पीपल अकाउंट को यहाँ पर हटा सकते हो दोस्तों, या फिर दोस्तों Instagram ki dusri Id को delete कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।